हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों, आज है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर और इस वीडियो में हम बात करेंगे COAL INDIA के ऊपर। यहाँ पे दो बहुत बड़ा धमाकेदार न्यूज़ सामने निकल के आया है और उसके साथ साथ दोस्तों इंडिया का एक दिग्गज ब्रोकरेज कंपनी मोतीलाल ओसवाल की तरफ से बाइंग का रिकमेंडेशन आया है और उसके साथ साथ एक बहुत बड़ा टारगेट भी दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे फ्रेश पोजीशन बनाने का बढ़िया अपॉर्चुनिटी दिख रहा है। अगर ये अपॉर्चुनिटी आपने मिस कर दिया दोस्तों, बाद में आप जाके पछताओगे, क्योंकि बाद में ये शेयर बहुत महंगा हो जाएगा, बाद में जाके आपको यह महंगा शेयर खरीदना पड़ेगा। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT open कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम न्यूज़ के ऊपर आ चुका हूँ हिंदुस्तान टाइम्स की वेबसाइट पे। दोनों न्यूज़ है, हम एक एक करके कवर करते हैं। ये न्यूज़ का अपडेट है दिसंबर 29, 2020। आज की डेट पे ये सुबह का LATEST NEWS है। न्यूज़ का हेडलाइन आप देख सकते हैं, सीआईएल यानी Coal India Limited rupees one lakh crore plan to diversified product gets centre's nod. जैसे कि आपको पता है COAL INDIA का जो मेन बिजनेस है कोल माइनिंग का, बट अभी ये COAL INDIA अपना बिजनेस डाइवर्सिफाई करने वाला है। चलिए नीचे चल के हम और भी जानकारी हासिल करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं द गवर्नमेंट हैज़ अप्रूव्ड, शब्द के ऊपर ध्यान देना दोस्तों, अप्रूव्ड मतलब अप्रूवल दे दिया ऑलरेडी, ठीक है। Approved rupees one lakh crore diversification plan by state run Coal India Limited to set up two aluminium plants in eastern India and entire solar module manufacturing value chain including the country's first polysilicon facility to compete with China. ठीक है, बाद में आपको एक्सप्लेन करता हूं मैं। To people aware of the development set, polysilicon is a form of silicon used as raw material by the solar, photovoltaic and electronics industry. तो दोस्तों इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि जैसे कि आपको पता है COAL INDIA का जो मेन बिजनेस है वह कोल माइनिंग का, जहाँ पे COAL INDIA को 70% मोनोपोली है। बट अभी COAL INDIA क्या कर रहा है, दो और बिजनेस स्टार्ट करने जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे बहुत सारा लंबा चौड़ा यहाँ पे आर्टिकल्स है, मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूँ। एक तो है एल्युमिनियम का, जहाँ पे नैल्को काम करता है, जिस मतलब सेक्टर पे नैल्को है, और उसके साथ साथ सोलर पैनल, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रिन्यूएबल एनर्जी है, ठीक है, जैसे कि अदानी ग्रीन काम करते हैं जिस सेक्टर पे, ठीक है, वही रिन्यूएबल एनर्जी जैसे सोलर पैनल वो बनाने का सेक्टर में भी अभी बिजनेस स्टार्ट करने जा रहा है। और उसके लिए जो जो गवर्नमेंट के थ्रू यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्रूव्ड मिल मिल गया एक लाख करोड़ रुपए का, ठीक है। तो ये एक बहुत बहुत बड़ा न्यूज़ है दोस्तों COAL INDIA के लिए भी और उसके शेयर होल्डर के लिए भी, क्योंकि कोई भी कंपनी जब अपना बिजनेस डाइवर्सिफाइड करता है, यानी अलग अलग सेक्टर में कर देता है, जैसे कि हम रिलायंस को देखा है, पहले ऑयल एंड केमिकल सेक्टर में बिजनेस था, रिलायंस का मेन बिजनेस था, बट उसके बाद हमने देखा है कि रिटेल डिजिटल सेक्टर में अब तो मतलब चारों तरफ धीरे धीरे डाइवर्सिफाइड कर दिया। इसमें सीधा सीधा दोस्तों कंपनी का फायदा होता है, क्योंकि हो सकता है कोई सेक्टर में थोड़ा सा आपका कम रेवेन्यू कम सेल हो रहा है, बट दूसरे सेक्टर से वो मैनेज हो जाता है। तो इसके चलते COAL INDIA में अभी दोस्तों आगे आने वाले दिनों में COAL INDIA के शेयर प्राइस में तूफान आएगा दोस्तों, ये मतलब तय है। और उसके चलते दोस्तों यह इंडिया का एक दिग्गज ब्रोकरेज कंपनी मोतीलाल ओसवाल की तरफ से यहाँ पे बाइंग का रिकमेंडेशन आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आज का न्यूज़ है, मैं आपको पहले टाइम दिखाता हूँ न्यूज़ का, ये देखिए ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर 2020 सुबह लगभग साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास ये न्यूज़ आया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं बाइंग का रिकमेंडेशन दिया है मोतीलाल ओसवाल जो इंडिया का एक दिग्गज ब्रोकरेज कंपनी तरफ से यहाँ पे बाइंग का रिकमेंडेशन आया है। और जो टारगेट प्राइस सेट किया काफ़ी एनकरेजिंग है 190 का। आज की डेट में जो COAL INDIA में करंट मार्केट प्राइस चल रहा है वह 135, 30, 35, 40 के आसपास चल रहा है। और ये जो टारगेट दिया है दोस्तों आज के करंट मार्केट प्राइस से लगभग 40% अपसाइड। मेरे ख्याल से ये टारगेट भी शॉर्ट है, क्योंकि COAL INDIA जिस जिस क्वालिटी का स्टॉक है वो दोस्तों 200-250 आराम से क्रॉस कर जाएगा। अगर आप अगर COAL INDIA को एक डेढ़ साल होल्ड करते हो तो, तो आप समझते होंगे कि आप कितना बढ़िया पैसा कमाने का मौका आपको सामने मिल रहा है। और अभी अगर आप ये मौका को नहीं पकड़ा, बाद में जाके आप पछताओगे दोस्तों। आप सोचोगे कि काश उस टाइम पे मैं COAL INDIA पे निवेश कर लेता, आज यहाँ पे मैं इतना प्रॉफिट में हो जाता। चलिए अभी तो हम थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, थोड़ा सपोर्ट टारगेट भी देख लेते हैं। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं COAL INDIA का जो अभी आर एस I index चल रहा है 52.91, यानी ऑलमोस्ट 53 के करीब, काफ़ी स्ट्रांग हो चुका है। अभी बात आते हैं COAL INDIA का सपोर्ट कहाँ पे है। जब कुछ टाइम पहले लास्ट वीक पे आपको याद होगा मंडे ट्यूसडे पे मार्केट थोड़ा गिरा हुआ था, उस टाइम पे COAL INDIA में यहाँ, यहाँ पे गिरावट आया और शेयर प्राइस 130 के लेवल पे, यहाँ पे आप देख सकती है जो दो कैंडल, एक बड़ा कैंडल उसके बाद एक छोटा कैंडल, ये तीस, एक सौ तीस के लेवल पे बढ़िया सपोर्ट मिला, ठीक है। तो COAL INDIA के शेयर प्राइस में अगर गिरावट आया शॉर्ट टर्म के लिए टेम्पोररी बेसिस पे, तो यहाँ पे 130 तो यहाँ पे बढ़िया सपोर्ट मिल जाएगा। अगर फर्दर 130 का लेवल क्रॉस कर गया तो यहाँ पे 120 का लेवल यहाँ पे बढ़िया सपोर्ट के तौर में काम करेगा। आपको याद होगा ठीक एक महीने पहले नवंबर की महीने पे जब COAL INDIA का शेयर प्राइस 120 के आसपास चला था, मैं बार बार ना जाने कितने वीडियो, 2 3 4 वीडियो बना के आपको बार बार बोला था कि इसमें COAL INDIA में यहाँ पे आप खरीदारी करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि कभी भी शेयर में जंप आ सकता है। और उसके बाद देख सकते हैं 120 से सीधा 140 की यहाँ पे रेंज पे चला गया।
तो वही होता है, जब बढ़िया शेयर आपको बढ़िया अपॉर्चुनिटी मतलब बढ़िया प्राइस में मिल रहा है तब आपको वेट करना नहीं चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे इन्वेस्ट कर देना चाहिए। अगर फर्दर गिरावट आया तो नीचे 110 का लेवल, मेरे ख्याल से 110 का लेवल नहीं जा सकता, ठीक है, क्योंकि इसका जो डाउन साइड है अभी लिमिटेड हो चुका है। इसका जो अभी डाउन साइड है 120, 130 के आसपास हो चुका है, इसके नीचे नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए क्लियर कट मैं लॉजिक के साथ आपको समझा रहा हूँ। इतने बढ़िया गिरावट के बावजूद भी मार्केट के COAL INDIA का share price 130 तक ही गया, ठीक है। और आज की डेट पे आप लास्ट कुछ ट्रेडिंग वीक से आप देख सकते हो, लास्ट कुछ यहाँ पे ट्रेडिंग डे से COAL INDIA का जो शेयर है ठीक 135 से 140 के बीच, ये शॉर्ट रेंज में, ये 5 पॉइंट की रेंज पे चल रहा है। इसका साफ साफ मतलब ये होता है कि जो कोई भी शेयर यहाँ पे बड़े जंप लगाने वाले हैं ना, उसके पहले वो जो होता है ना कि बहुत ज़्यादा तूफान आने के पहले जो एक वेदर में खामोशी रहता है, ठीक वैसा ही दोस्तों अभी एकदम शॉर्ट रेंज में ट्रेड कर रहा है, क्योंकि इसकी जो share price है कभी भी बड़े छलांग लगा सकता है दोस्तों। इसका थोड़ा लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा। देखिए सपोर्ट तो हमने देख लिया, अभी इसका बात आता है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस COAL INDIA को जहाँ पे मिल रहा है वो है डेढ़ सौ का लेवल, बार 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 वहाँ पे जाके रिजेक्ट हो रहा है। यहाँ पे देखिए जब यहाँ पे, अ, मार्च की टाइम पे यहाँ पे गिरावट हुआ था COAL INDIA पे, पूरा मार्केट गिरा था, COAL INDIA का share price भी गिरा था, तब वहाँ से फिर से थोड़ा सा रिकवर करने की कोशिश किया, बट यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं डेढ़ सौ की लेवल पे एक बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, उसके बाद फिर से गिरावट हुआ, फिर से यहाँ पे थोड़ा जंप लगाने की कोशिश, डेढ़ सौ में रिजेक्ट हुआ, दो बार रिजेक्ट, उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन हुआ, फिर से जंप लगाने की कोशिश कोशिश यहाँ पे फिर से वही एक सौ चालीस डेढ़ सौ की रेंज पे यहाँ पे रिजेक्ट हुआ, फिर से यहाँ पे नीचे डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिला, फिर से यहाँ पे सपोर्ट लिया एक सौ दस पे, फिर से ऊपर की तरफ डेढ़ सौ के यहाँ पे रेंज पे फिर से यहाँ पे लगा दिया रेजिस्टेंस। तो दोस्तों COAL INDIA का जो इमीडिएट टारगेट होगा, ठीक है, इमीडिएट टारगेट मतलब शॉर्ट टर्म की टारगेट है, वो होगा डेढ़ सौ प्लस, यानी डेढ़ सौ के ऊपर स्टेबल होना है। अगर COAL INDIA एक बार डेढ़ सौ के ऊपर यहाँ पे स्टेबल हो गया, डेढ़ सौ के ऊपर चला गया, तो दोस्तों COAL INDIA को आपको पकड़ना मुश्किल हो जाएगा, आराम से एक सौ नब्बे दो सौ क्रॉस कर जाएगा। मोतीलाल ओसवाल की तरफ से जो टारगेट आया है एक सौ नब्बे, वो आराम से ब्रेक हो जाएगा एक बार अगर COAL INDIA डेढ़ सौ का लेवल सस्टेन कर जाए तो। अभी देखना यह है कि COAL INDIA कितने दिन में ये डेढ़ सौ का लेवल क्रॉस करके ऊपर की तरफ बढ़ पाए, बट मुझे नहीं लगता कि अभी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम से आप देख सकते हैं, ये मैं, अ, एक साल का चार्ट पैटर्न आपके सामने ओपन किया, काफ़ी टाइम से यहाँ पे मार्च से लेके दिसंबर तक एक लंबा पीरियड, लगभग दस महीने का पीरियड COAL INDIA डेढ़ सौ का ऊपर गया ही नहीं। और आज की डेट पे COAL INDIA जहाँ पे मतलब अगर आप देखोगे COAL INDIA का लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ का लेवल का स्टॉक है, आज की डेट में आपको इतना डिस्काउंट में मिल रहा है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों भरपूर एनर्जी भरे पड़े हैं, कभी भी इसमें विस्फोट हो सकता है, तो तैयार रहना और थोड़ा कर थोड़ा करके यहाँ पे बाइंग करना भी स्टार्ट कर देना। इसका देखिए बुलिंजर बैंड का जो अपर बैंड का नंबर निकल के आ रहा है, वहीं जहाँ पे इसको रेजिस्टेंस मिल रहा है वही डेढ़ सौ का लेवल एक सौ छियालीस, और अभी इसका मिडिल बैंड जो है उसके आसपास ट्रेड कर रहा है, और इसका जो लोअर बैंड है वही एक सौ तीस का लेवल जहाँ पे इसको तगड़ा सपोर्ट मिल रहा है। चलिए देख लेते हैं आज की डेट में कैसा कारोबार हुआ COAL INDIA के ऊपर, क्योंकि बढ़िया यहाँ पे डिलीवरी भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देखिए आज share price open हुआ था एक सौ अड़तीस की लेवल पे, हाई टच के एक सौ उनतालीस रुपये पे, लो टच के एक सौ चौंतीस। वही मैं आपको अभी कुछ देर पहले जो बोल रहा था, 135 से 140 का लेवल पे लास्ट 4-5 दिन से COAL INDIA ट्रेड कर एक शॉर्ट रेंज पे, एकदम शॉर्ट रेंज पे क्लोजिंग दिया 135 पे, ठीक है। देखिए मार्केट बंद हो गया, बट बाइंग साइड में देखिए लगभग 11,000 की क्वांटिटी यहाँ पे एम ऑर्डर यानी आफ्टर मार्केट ऑर्डर लग चुका है। बहुत ज़्यादा पॉजिटिव साइन है दोस्तों। कितना देखिए शानदार डिलीवरी हो रहा है। टोटल जो नंबर ऑफ क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेड हुआ है दो करोड़ ग्यारह लाख छियालीस हज़ार। उसके बाद वहाँ पे डिलीवरी उठाया गया लगभग छः छः इकसठ लाख शेयर का क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया जा चुका है। डिलीवरी परसेंटेज देखिए कितना शानदार है, लगभग 29% के आसपास यानी 30% के आसपास यहाँ पे डिलीवरी हो रहा है। तो दोस्तों एट द एंड आपको यही बोलना चाहूँगा, COAL INDIA जैसे बढ़िया प्रीमियम क्वालिटी का स्टॉक और फ्यूचर में ये जो इसका विजन दे रहा है, इसका क्लैरिटी है, जो हर एक स्टेप ले रहा है बहुत ही समझदारी के साथ इसका बिजनेस को डाइवर्सिफाइड कर रहा है। तो दोस्तों इन फ्यूचर बढ़िया यहाँ पे प्रॉफिट आपको कमाने का मौका भी मिल रहा है। तो इसी जो लेवल है COAL INDIA का आज की डेट पे जो लेवल है, ये लेवल पे थोड़ा थोड़ा करके आप इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दीजिए, वरना बाद में जाके आपको लॉन्ग टर्म में आपको महंगा शेयर खरीदना पड़ेगा, तब आप पछताओगे दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।